अररिया प्रखंड पलासी ग्राम पंचायत राज मजलिशपुर के पैक्स अध्यक्ष हजारी प्रसाद से हमारे संवाददाता रिजवान आलम से क्या कुछ बातें हुई है, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से।
नमस्कार, आप देख रहे हैं kanooni jung news. kanooni jung news से मैं रिजवान आलम नूरी। आज मैं मौजूद हूँ अररिया जिला के पलासी प्रखंड अंतर्गत ग्राम पंचायत राज मजलिसपुर में। आइए जानते हैं इसी मजलिसपुर के पैक्स अध्यक्ष हजारी प्रसाद जी से इनका परिचय और इनके पंचायत की समस्याएं। महोदय, आपका kanooni jung news चैनल पे स्वागत है।
जी, आप लोगों का भी स्वागत।
महोदय, इस पैक्स यानी आपके मजलिसपुर पैक्स को क्या कुछ समस्याएं दिख रहा है विकास कार्यों को लेके? हालांकि आप यहाँ के किसान के अध्यक्ष हैं, लेकिन किसान की जो आवश्यकता है इस समय खेती के सीजन में खाद का मिलना और आपके पास उर्वरक का लाइसेंस नहीं होने से आप अपने आप को किस तरह से परेशान दिख रहे हैं?
देखिए, सबसे पहले तो नए साल जो आया है, उसके लिए आप सबों को शुभकामनाएं देते हैं कि नए साल आए हैं, कुछ नई बात होगी, इस मतलब आशा उम्मीद तो है सबों को।
जी जी। जी। जी जी। जी।
तो जहाँ तक पैक्स की बात है, पैक्स में मैं लगातार तीन बार से हूँ।
जी। जी।
लोगों ने जो मुझे चयन किया है, लेकिन जो मुख्य इसका उद्देश्य होना चाहिए पैक्स का, वो लेकिन धरातल में अब तक भी नहीं उतर रहा है।
जी। जी।
तो इसमें बहुत सारी चीज़ जो, जो कि संशोधन करने की ज़रूरत है। रहा उर्वरक, उर्वरक तो किसान को मिलना ही चाहिए।
जी जी।
और मुझे फक्र और गर्व है कि जिस देश में 80% लोग किसान हैं और उनका नेतृत्व करने का जो, जो है कि हमको सौभाग्य मिला है।
जी। जी।
हम्म। लेकिन किसानों की जो स्थिति है वो काफ़ी दयनीय है।
जी।
उर्वरक जो है वो उर्वरक की जो अनुज्ञप्ति है वो सरकार अब तक में हम लोगों को नहीं दे रहे हैं। उसमें से कुछ बाधा लगाए हुए हैं कि नहीं केमिस्ट्री ऑनर्स होनी चाहिए। ऐसे कुछ पैक्स के पास में उर्वरक की लाइसेंस है और जो कि हम लोग डिमांड भी करते हैं बार बार, ये मान चल के हम लोग अपना संघ की ओर से भी मांग करते हैं, लेकिन सरकार की
जी। जो नीति है आप जैसे पैक्स अध्यक्ष के लिए वो गड़बड़ है।
जो ध्यान होनी चाहिए वो ध्यान है नहीं।
जी जी।
और जो बोले कृषि के से संबंध में, ट्रैक्टर के बारे में, मतलब कि खेती से संबंधित, तो ट्रैक्टर जो है कि वो अनुदान में देती है।
जी जी। जी जी। जी।
अनुदान में भी वो बीट होता है, हाँ, उसी के अनुसार में दिया जाता है। जो चीज़ चाहिए वो चीज़ हम लोगों को उपलब्ध नहीं करा दिया जाता है।
जी। नहीं कराया जा रहा है।
और जो गोदाम का जो भंडारण जो क्षमता जो है, वो भंडारण क्षमता भी अवेलेबल नहीं है सभी पैक्स के पास।
जी जी। जी।
क्योंकि हम लोग के पास में 200 एमटी का मात्र गोदाम है, तो 200 एमटी का मतलब हुआ कि 2000 क्विंटल ही हम खरीद 11 परसेंट ब्याज पे ऋण पे सीसी दी जाती है और उसी राशि को, उसी राशि से हम खरीद का काम करते हैं, क्रय का काम करते हैं।
जी। जी जी।
तो हम लोग चाहते हैं कि इनका जो है मापदंड जो है, जो सरकार जो बनाया है उसमें से संशोधन किया जाए।
जी।
संशोधन करने के बाद जो है सबों को इनका लाभ मिलेगा।
महोदय, हम ये भी जानने का प्रयास कर रहे हैं कि आपके पास पीडीएस का लाइसेंस नहीं है और आप किसान के अध्यक्ष हैं, तो जनता का कहना तो ज़रूर है कि पैक्स अध्यक्ष से हमको पीडीएस भी चाहिए यानी राशन भी चाहिए, तो इस संदर्भ में आप क्या कुछ कहना चाहेंगे मेरे चैनल के माध्यम से?
इस संबंध में मैंने अनुमंडल पदाधिकारी अररिया से संपर्क किया और साथ में हमारे पूर्व जो मंत्री है बिहार सरकार के सरफराज आलम जी भी थे, लेकिन अनुमंडल पदाधिकारी ने बताया कि आपके पंचायत में जो जन वितरण प्रणाली की जो अनुज्ञप्ति है, जो लाइसेंस है, वो ओवर है।
जी। जी जी। जी।
और हमने कहा कि नहीं, कुछ जन वितरण प्रणाली की दुकान अवरुद्ध है, बंद है, सस्पेंड है, तो ऐसे स्थिति में से यानी लाइसेंस दिया जाए, लेकिन देने से इनकार कर गए।
जी जी। जी। असमर्थ हुए, असमर्थ हुए।
जी जी।
अंततः सर, ये जो नए साल 2023 हम लोगों की ज़िंदगी में खुशियों का पैगाम लेके आया है, इस अवसर पे अपने उन किसान भाइयों को जिन्होंने आपको अध्यक्ष बनाया है, उनके लिए क्या कुछ कहना चाहेंगे मेरे चैनल के माध्यम से?
देखिए, मैं तो हमेशा यह कोशिश में रहा हूँ, अंतिम सांस तक रहेगा कि हमारे ओर से आप आप सभी किसान भाइयों ने जो मत दे करके जो हमको जो कुर्सी दिलाने का जो काम किया है, यह कांटों का घड़ी है और हमारा हमेशा यह अथक प्रयास रहा है और हमेशा रहेगा कि उनको सरकार की योजना से लड़ करके, झड़ करके उनको लाभ दिलाने का हम काम करते हैं और करते रहेंगे जहाँ तक भी हो सके इसका लाभ।
सम्मानित
और साल की शुरुआत हुई है, नई वर्ष है और सबों को मैं जो कि अपने दिल की गहराइयों से हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूँ, प्रणाम करता हूँ, नमन करता हूँ। इसी बात के साथ में मैं अपना वाणी को विराम देता हूँ।
वाणी को विराम देते।
जय हिंद, जय भारत।
धन्यवाद। अभी आपने सुना जिला अररिया प्रखंड पलासी के ग्राम पंचायत मजलिसपुर के पैक्स अध्यक्ष हजारी।